हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे वीकली चार्ट के ऊपर Indiabulls housing finance की। Indiabulls housing finance जिसने अपना एक जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था उसको भी ब्रेक कर दिया है, तो कहां तक स्टॉक नीचे जा सकता है या कुछ रिकवर कर सकता है, तो ऊपर जाने के लिए किस लेवल को ब्रेक करना जरूरी है, क्या रेजिस्टेंस लेवल है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो Indiabulls housing finance, इसके ऊपर हम पहले भी काफ़ी वीडियोज़ बना चुके हैं और बताया है स्टॉक काफ़ी वीक है और जब तक एक रेजिस्टेंस लेवल है उसको ब्रेक नहीं करता कोई भी तेज़ी इसके अंदर नहीं आ सकती। सबसे पहले देखिए वीकली चार्ट हमने यहाँ लगा रखा है, 34 के आसपास की आरएसआई है, काफ़ी वीक आरएसआई है, यानी स्टॉक के अंदर उतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि ये ऊपर जा सके। काफ़ी टाइम से ये स्टॉक जो है इस वाली जो सपोर्ट लाइन है इसको फॉलो कर रहा था, काफ़ी बार इसके आसपास आया है और यहीं से जो है स्टॉक ने बाउंस बैक किया और अगेन इसी के ऊपर बेस बनाता हुआ नजर आया। कैंडल कम इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि वीकली चार्ट है, डेली चार्ट हमने नहीं लगाया है यहाँ पर। तो देखिए जैसे ही इस लाइन को इसने ब्रेक किया यहाँ पर तो स्टॉक जो है काफ़ी वीक होता हुआ नजर आया, डाउन जाता हुआ नजर आया। डाउन जाने के बाद इसने क्या किया था, डेली चार्ट के ऊपर हम देखते हैं। डाउन जाने के बाद देखिए जब इसने यहाँ पर इस लाइन को ब्रेक कर दिया इस वाले स्पॉट पे, तो यहाँ पर स्टॉक जो है बिल्कुल डाउन गया और ऑलमोस्ट जो है 130 के आसपास का लेवल इसने टच किया। 130 का लेवल जब टच किया उसके बाद जो है स्टॉक धीरे धीरे फिर से ऊपर जाना स्टार्ट हुआ और इस वाली ट्रेंड लाइन को ये फॉलो कर रहा था, जिसको आप देख सकते हैं इस ब्लू वाली लाइन को, और ये यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। ये एक अच्छा चैनल इसने बनाया था और हो सकता था यहाँ से स्टॉक जो है थोड़ा सा और ऊपर जाता, बट ऊपर जाने से पहले स्टॉक ने फिर से यहाँ पर ब्रेक डाउन दिया और स्टॉक जो है अगेन जो नीचे की ट्रेंड लाइन थी उसके ऊपर ही बेस बनाता हुआ नजर आया। आप देखेंगे काफ़ी कैंडल्स इसके आसपास बनी, बट स्टॉक ने अब जो रिसेंट है इस लाइन को भी ब्रेक कर दिया है। तो जितने मेजर सपोर्ट्स थे उस सबको ये स्टॉक जो है ब्रेक करता हुआ जा रहा है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर सपोर्ट था उसको ब्रेक किया, उसके बाद यहाँ पर एक सपोर्ट बन रहा था उसको भी ब्रेक किया, नेक्स्ट सपोर्ट, उसके बाद ये वाला सपोर्ट इसको भी ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए और क्लोजली आप देखेंगे कि डेली चार्ट के ऊपर यहाँ पर जो स्टॉक है इस वाली लाइन के भी अब नीचे जाता हुआ नजर आ रहा है। 151.65 के आसपास ये स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा है। जब तक स्टॉक 157, 158 के लेवल को क्रॉस करके ऊपर नहीं निकलता है तब तक इसके अंदर कोई भी तेजी बनती हुई नजर नहीं आती है। अगर आरएसआई देखें तो 40 के आसपास की है, जो कि काफ़ी वीक स्ट्रक्चर को शो करती है। नीचे का लेवल 151, 150 के आसपास का ही, अगर इसको ये ब्रेक करता है स्टॉक तो काफ़ी वीक हो सकता है। अगर हम देखें टू आवर के टाइम फ्रेम के ऊपर तो आपको पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न इस टाइप से दिखाई देगा। जैसे मैंने आपको बताया 158 का लेवल क्रॉस करना इसके लिए काफ़ी ज़रूरी है। 157, 158 यहाँ पर ये काफ़ी बार स्टॉक गया है बट क्लोज इसके ऊपर ज़्यादा नहीं दे पाया है। तो जैसे ही इस लेवल को क्रॉस करेगा 157, 158, तब ये स्टॉक जो है 164, 165 तक जा सकता है। जब इस लेवल को क्रॉस करेगा तब स्टॉक जो है 178 के लेवल तक जा सकता है, पर 178 के ऊपर काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जिसको क्रॉस कर पाना अभी इसके लिए पॉसिबल नहीं होगा। तो उसको हम बाद में रिव्यू करेंगे जब स्टॉक वहाँ तक पहुँचेगा। नीचे के लेवल पर आपको नज़र रखनी है वन वन फोर्टी नाइन, वन फिफ्टी के आसपास की, और अगर उसको ब्रेक करता है तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है, जो कि इसको 132 के लेवल तक भी ले जा सकता है स्लो एंड स्टडी। तो आ, सबसे पहले आपको नज़र रखनी है 149, 150 के लेवल पे ही। 149 के अगर ब्रेक करके नीचे क्लोज देना स्टार्ट करता है तो आपको इसके अंदर से निकलना ही होगा, क्योंकि स्टॉक जो है 141 और 132 के लेवल भी आपको दिखाता हुआ नजर आ सकता है। ऊपर के लेवल के लिए 157, 158 के लेवल को क्रॉस करके ऊपर क्लोजिंग देना जरूरी है। तो आप ये लगा के चलिए जब तक स्टॉक 149 और 157 के बीच में है, 149 और 157 यानी 8 रुपये की रेंज के बीच में जब तक स्टॉक है तब तक ठीक है। अगर 149 से नीचे जाता है तो काफ़ी वीक होगा और 140, 157 से ऊपर की तरफ निकलता है क्लोज करके तब स्टॉक के अंदर एक चाल बनती हुई नज़र आ सकती है। बट स्टॉक काफ़ी वीक है, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट का कोई भी नजरिया इसमें नहीं बनता है। आप स्टॉप लॉस लगा के इसके अंदर ट्रेडिंग कर सकते हैं और बिल्कुल छोटी क्वांटिटी में कीजिए और स्टॉप लॉस लगा के ही कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।